एक बार फिर से स्वागत है आपका akashi academy में, बने रहिए मेरे साथ, मैं भी आपके साथ। जी हाँ, जिस बिंदु पर बात करने जा रहा हूँ बिंदु है digant bhag-2 हिंदी काव्य खंड पाठ 12। अर्थात यहाँ देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पर देखने को मिल रहा है आपको जो है ना अशोक वाजपेयी। और ये अशोक वाजपेयी जो है ना जिस कविता को लिखे हैं उस कविता का नाम क्या है, हार जीत। उस कविता का नाम क्या है तो हार जीत। आज हम जो चर्चा करेंगे वह हार जीत जो है ना कविता के बारे में चर्चा करेंगे। यहाँ पर सबसे प्रथम जान लेते हैं तो अशोक वाजपेयी जो है ना, अशोक वाजपेयी की जीवन कैसे व्यतीत हुआ है, ये इनके जीवनी क्या है, आइए बात करते हैं। यहाँ को देखने को मिल रहा है जन्म, तो आशु अशोक वाजपेयी के जो अशोक वाजपेयी के जो जन्म है वह 16 जनवरी 1941 में हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं जन्म स्थान। तो जन्म स्थान इनका है कहाँ, तो जन्म स्थान जो है ना दुर्ग, छत्तीसगढ़ में दुर्ग स्थान है, वहाँ पे इनके जन्म स्थान है। और कहते हैं मूल निवास, मूल निवास है कहाँ इनका, सागर अर्थात मध्य प्रदेश में इनका जो है ना मूल मूल निवास है। मध्य प्रदेश में जो है ना सागर जगह है जहाँ पर मूल निवास इनका है। चलिए आइए बात करते हैं इनके माता पिता के बारे में, ठीक है ना। तो इनके माता का नाम जो है ना निर्मला देवी और पिता का नाम जो है परमानंद वाजपेयी है। और यहाँ पर क्या ये अपने जीवन में किए हुए हैं, शिक्षा, शिक्षा कहाँ कैसे ग्रहण किए हुए थे। प्रारंभिक शिक्षा जो है ना गवर्नमेंट हायर जो है ना सेकेंडरी स्कूल अर्थात सागर सागर विश्वविद्यालय से जो है ना बीए और क्या है ना सेंट सेंटिफेस कॉलेज से क्या किए, दिल्ली से अंग्रेजी में एमए किए। यहाँ तक आपको मालूम हुआ शिक्षा कहाँ कहाँ से कैसे प्राप्त किए हैं। आइए बात करते हैं वृत्ति। वृत्ति मतलब होता है मानसिक कार्य, ठीक है ना, अपने मन से किया गया कार्य, अपने जीवन में किया गया कार्य। तो भारतीय जो है ना प्रशासनिक सेवा के अधिकारी रहे, कई महत्वपूर्ण जो है ना दायित्वों का निर्वहन किए, ठीक है, निर्वाह किए। महात्मा गांधी जो है ना अंतरराष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति पद से सेवानिवृत्त हुए थे ये। चलिए आगे क्या बढ़ते हैं, आगे क्या होता है, ये कैसे कैसे क्या किए हुए हैं। उसके बाद में संप्रति आता है। यहाँ पर संप्रति क्या है, यानी दिल्ली में जो है ना रहकर ये स्व स्वतंत्र लेखन किए थे, दिल्ली में रहे हुए थे और स्वतंत्र रूप से लेखन का कार्य किए हुए थे। इनको सम्मान, सम्मान कहाँ कहाँ से सम्मान मिला है, कैसे जो है ना इनको सम्मानित किया गया है। साहित्य अकादमी जो है ना पुरस्कार इनको मिला हुआ है। दयावती मोदी कवि जो है ना शिखर सम्मान मिला हुआ है। फ्रेंच सरकार का क्या है ना ऑफिसर जो है ना आवृत्ति जो है ना आर्डर आओ जो है ना आर्ट्स एंड क्या है ना लेटर्स 2005 वाले जो है ना इनको मिला हुआ है। पुलिस सरकार का ऑफिसर क्या है ना आओ द ऑर्डर आओ जो है ना क्रम 2004 में मिला हुआ है सम्मान। इस तरह के जो है ना सम्मान इनको मिला है, इन तरह इस तरह इस प्रकार के जो है ना इनको सम्मानित किया गया है। चलिए कृतियाँ, ये अपने जीवन में किस तरह की कृतियाँ किस तरह से रचना किए हुए हैं। तीन दर्जन तीन दर्जन के लगभग जो है ना मौलिक और संपादित कृतियाँ प्रकाशित किए, ठीक है ना। शहर अब भी क्या ना संभावना है, एक पतंग अनंत में अगर इसे से मतलब भिन्न भिन्न प्रकार के इस तरह के जो है ना बहुरी अकेला थोड़ी सी जगह इस तरह के रचना किए हुए है। इस तरह से आप देख लेंगे, ठीक है ना, कविता संग्रह।
बहुत सारे जो है ना इस प्रकार के जो है ना आते हैं, नीचे क्या लिखे हुए हैं। यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो है ना हजारी प्रसाद द्विवेदी और क्या ना अज्ञेय पर एकाग्र संपादित क्या ना पुस्तक के स्तंभ लेख कभी कभार, इस तरह से बहुत सारा जो है ना ये क्या किए हुए रचना किए हुए हैं। तो इस प्रकार के आपको यहाँ समझ में आ गया होगा इनके जीवन के बारे में, इनके कृति के बारे में। तो इनके जो है ना जो शीर्षक है हार जीत, उसके तरफ बढ़ते हैं। चलिए चलिए यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है ना हार जीत। तो हार जीत जो है ना के बारे में हम लोग वर्णन करेंगे। सबसे प्रथम देख लेते हैं ये कविता जो है ना, ठीक है ना, अशोक वाजपेयी क्या दिखाना चाहते हैं इस कविता के माध्यम से। तो यह कविता जो है ना, यह कविता शासक वर्ग, राजनीतिक युद्ध, इतिहास क्या है ना और आम आदमी को लेकर आधुनिक प्रसंगों में अनेक क्या है ना प्रश्न उठाती है और इस प्रकार से जो है ना वास्तविकताओं को जो है ना बेपर्द करती हुई अर्थात खुलासा करती हुई क्या है ना यह सबको सामने प्रत्यक्ष रूप से दिखाती है। चलिए तो बात कर लेते हैं ये कैसे ये अपने जीवन में किस प्रकार से जो है ना क्या देखे हुए हैं, उस चीज़ को उल्लेख किए हैं, थोड़ा देख लेते हैं क्या कहना चाहते हैं। कहते हैं वे उत्सव मना रहे हैं, सारे शहर में रोशनी की जा रही है। उन्हें बताया गया है कि उनकी सेना और रथ विजय प्राप्त कर लौट रहे हैं। इस तरह की बात आ रही है क्या कि उन्हें उत्सव वे उत्सव मना रहे हैं, कोई है जो क्या कर रहे हैं, उत्सव मना रहे हैं और किस चीज़ का कि देखेंगे आगे कि सारे शहर में रोशनी की जा रही है, क्या ना उजाला की जा रही है, रोशनी की जा रही है। उन्हें बताया गया है कि उनकी सेना और रथ विजय प्राप्त कर लौट रहे हैं। यानी कहीं भी विजय होती है, जीत होती है, वहाँ से क्या ना एकदम बिल्कुल जो है ना खुशी प्रकार, यानी वहाँ से जो है ना ए, मतलब भिन्न प्रकार के जो है ना खुशियाँ उमड़ती है। आगे क्या कहते हैं कि नागरिकों में से ज़्यादातर को क्या ना पता नहीं है कि किस युद्ध में उनकी सेना और शासक आए थे, युद्ध किस बात पर था, ठीक है ना, उस सबको जो है ना उसकी सेना और शासक गए थे। और इस तरह के नागरिकों को पता नहीं लग रहा है कि ये युद्ध जो है ना किस कारण हुआ और होने का जो है ना रीजन क्या था, ठीक है ना, इस तरह की बात हो रही है। यह क्या है ना, यह भी नहीं कि शत्रु कौन था, पर वे विजय पर्व जो है ना मनाने की तैयारी में व्यस्त है, ठीक है ना। इस तरह की बात जो, जो दुश्मन जो होते हैं शत्रु, ठीक है ना, शत्रु बैरी, उन उ, उस चीज़ को भी जनता नहीं पहचान पा रहा है कि वो कौन है। उन्हें सिर्फ क्या है ना इतना पता है कि उनकी विजय हुई है, यानी जहाँ जो पार्टी जो ना, जो विपक्ष पक्ष के लोग जो है ना वहाँ से देख रहे हैं और जो पक्ष के लोग जीत की जय घोष करते हुए क्या है ना जा रहे हैं, ठीक है ना, इतना पता है कि उनकी बस क्या ना विजय हुई यानी जीत हुई है, और दुश्मन क्या है उनको भी पता नहीं है। उनकी कहते हैं यहाँ पर उनकी से आशय क्या है ना, यह भी स्पष्ट नहीं है। इस प्रकार से भी जो भी आशय होना चाहिए वह पूरी रूप से जो है ना उजागर नहीं है, स्पष्ट नहीं है।
क्या कहते हैं, किसकी विजय हुई है, हुई सेना की, की शासक की, की नागरिकों की, यानी किस चीज का, किस चीज को, मतलब किस बिंदु को जो है ना विजय हुई है, यानी सेना की विजय हुई या शासक की विजय हुई या नागरिकों की विजय हुई, पता ही नहीं लग रहा है। इस तरह की बात इसमें कही जा रही है। किसी के पास क्या है ना पूछने का अवकाश नहीं है, मतलब कि किसी से पूछने का इस जो है ना जो चल रहा है समय, ये समय नहीं है, अवकाश नहीं है, टाइम नहीं है। नागरिकों को नहीं पता कि कितने सैनिक गए थे और कितने क्या ना विजय वापस आ रहे हैं, ठीक है ना। खेत रहने वालों की जो है ना सूची, क्या कहते हैं कि खेत रहने वालों की सूची अप्रकाशित है। सिर्फ एक बूढ़ा क्या है ना मसक वाला है जो सड़कों को खींचते हुए, क्या कहते हैं, सड़कों को खींच खींचते हुए कह रहा है कि हम एक बार फिर हार गए हैं। कोई उसमें जो है ना नहीं कह रहे कि हम हार गए, बाकी सब लोग लग रहे थे कि जो है ना उत्सव मनाते हुए उस चीज़ को क्या ना उस मतलब कि होड़ को, उस जो है ना जगह को जीत कर आ रहे हैं। बस क्या ना एक बार फिर से क्या ना क्या कहते हैं कि एक बार यहाँ पर एक बार फिर से हार गए। कोई पगड़ी वाले, कोई जन मसक वाला बूढ़े हैं जो क्या कर रहे हैं कि एक बार फिर से हार गए हैं। और क्या है ना गाजे बाजे के साथ जीत नहीं हार लौट रही है। क्या कहते हैं कि गाजे बाजे के साथ जीत नहीं हार लौट रही है। ये हम लोग जीते नहीं है पर क्या ना हम हारे हुए हैं, इस तरह की बात आ रही है। उस पर कोई ध्यान नहीं देता है। और क्या है ना अच्छा यह है कि उस पर सड़कें सींचने भर की जिम्मेवारी है। सच को क्या है ना सच को दर्ज करने या बोलने की नहीं, जिन पर है वे सेना के साथ ही जीतकर लौट रहे हैं। इस तरह की बात कर रहे हैं। नहीं इस चीज़ को, इस विजय में, इस जो है ना विजय को जनता को पता नहीं है कि कौन जीते हुए है और इसका जो है ना दुश्मन दुश्मनी जो इस कविता में जो थी वह किनसे थी, इस तरह की बात जो है ना यहाँ पर आ रही है। फिर भी लेकिन क्या है ना वहाँ जो भी लोग लौट रहे हैं वह क्या ना बिल्कुल जो है ना जीत लेकर के, यानी बिल्कुल जो है ना जीत करके जो है ना वापस आ रहे हैं। इस तरह की भावना जो है ना इसमें व्यक्त हुई है। यानी समझिए कहीं भी कोई जाता है तो वो सोचता नहीं है कि हम हार जाएं, मतलब हमेशा विजयी के लिए जो है ना, हमेशा किस चीज़ के लिए, हमेशा जो है ना विजयी मतलब कि जीत के लिए सब लोग कहीं ना कहीं लगे हुए होते हैं कि हमें सफलता मिले, हमें जो है ना विजयी हो। तो इस तरह की बात इसमें जो है ना रचा गया है, लिखा गया है, इस चीज़ को उजागर किया गया है, ठीक है ना। इस तरह से अशोक वाजपेयी जी जो है ना अपने वाणियों को, अपने विचारों को प्रकट किए हुए हैं कि कोई भी इंसान है क्या ना वह किसी होड़ या कहीं भी जो है ना युद्ध करने जाते हैं उसमें वह हार जाना जो है ना अलग की बात है, पर वह कभी जो कदापि नहीं जो है ना अपने लक्ष्य को, अपने जो है ना चीज़ को, अपने जो है ना मतलब अहम भावना को हारना नहीं चाहता है, वो अपने भावना को जो है ना खो देना नहीं चाहता है। इस प्रकार की जो है ना बात इसमें है, ठीक है ना। हार कर भी क्या ना जीते हुए समान क्या ना सब लोग खुशी होकर के वापस लौट रहे हैं। यही बात इस जो है ना कविता में कही गई है, इसीलिए इसका शीर्षक क्या है ना, हार जीत। और कहीं भी युद्ध में हार या तो जीत होती है। चलिए ये जो है ना वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। तो मेरे चैनल को जो है ना सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और प्लस में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जो भी नया नोटिफिकेशन, जो नया वीडियो रहेगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेगा। चलिए फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।